भाजपा ने मिशन 2023-24 को दृष्टिगत रखते हुए बूथ विस्तारक योजना का क्रियान्वयन किया जा रहा है। बूथ समितियों का सत्यापन और डिजिटलीकरण निर्धारित समय में पूर्ण किया जाए। हमें भाजपा को सर्वव्यापी व सर्वस्पर्शी बनाने की दिशा में निरंतर कार्य करना है। संगठन के कार्यों में समाज की सहभागिता बढ़ाना होगी। यह बात भाजपा मंडल विस्तारक कार्यशाला में जिला मंडल विस्तारक आत्माराम पटेल ने कही। भाजपा मंडल अध्यक्ष मुकेश पटेल ने बताया कि शुक्रवार को स्थानीय लालबाई फूलबाई माताजी मंदिर परिसर में हुई कार्यशाला में मंडल के सभी पदाधिकारी एवं कार्यकर्ता उपस्थित थे। संचालन सूर्य प्रकाश पाटीदार ने किया व आभार अशोक प्रजापत ने माना। सेगांव से संजय जायसवाल की रिपोर्ट।
को लेकर ये कार्यशाला बैठक आयोजित की गई।
भारतीय जनता पार्टी का संगठन जो है वो एक सतत चलने वाला संगठन है और जो चुनाव हो या नहीं हो हर समय लगातार काम करता है, क्योंकि हमारा ऐसा मानना है कि युद्ध काल में पसीना बहाने, युद्ध काल में खून बहाने के बजाय अगर शांति काल में पसीना बहा लिया जाए तो युद्ध काल में खून नहीं बहाना पड़ेगा। और आज भारतीय जनता पार्टी पूरे मध्यप्रदेश ही नहीं, अखिल भारतीय स्तर के ऊपर जितने भी मतदान केंद्र हैं, मतदान केंद्र का डिजिटलाइजेशन कर रही है और हम मतदान केंद्रों का डिजिटल वेरिफिकेशन करने का जो कार्यक्रम है, बूथ विस्तार योजना जो है, इस बूथ विस्तार योजना के माध्यम से हम प्रत्येक मतदान केंद्र को डिजिटल वेरिफिकेशन करने के लिए हमारे कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षण दे रहे हैं, उनको तैयार कर रहे हैं और उनको तैयार करके प्रत्येक मतदान केंद्र के ऊपर भारतीय जनता पार्टी की हमेशा 24 घंटे अलर्ट रहने वाली टीम तैयार करने का ये कार्यक्रम है।
क्या शुभ नाम लिखते हैं?
मैं आत्माराम पटेल, पूर्व विधायक कसरावद।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।